Hello friends, welcome to e learning classes. Friends, आज है 14 अगस्त 2020 और 14 अगस्त के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलो शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन है आज का पहला दोस्तों, हाल ही में किसने भारत में मानसून से सर्वाधिक प्रभावित समुदायों को सहायता देने की घोषणा की है? क्वेश्चन नंबर पहला है और क्वेश्चन नंबर पहले में पूछा गया है कि प्रभावित समुदाय को सहायता देने की घोषणा किसने की है? आंसर होगा दोस्तों इसका यूएन, इसको बोलते हैं हम संयुक्त राष्ट्र संघ। Option number C UN. UN ने सहायता देने की घोषणा की है जो मानसून से सर्वाधिक प्रभावित हुए हैं समुदाय। अब देखो यूएन की बात करें इसमें तो यूएन की डिटेल्स में क्या है दोस्तों, जैसे लिखा हुआ है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, न्यूयॉर्क सिटी में है। इसमें ऑफिशियल लैंग्वेज कितनी है, छः हैं, जिसमें कौन-कौन सी है, अरेबिक है, चाइनीज़, इंग्लिश, फ्रेंच, रशियन और स्पेनिश। इसके अलावा देखोगे इसकी मेंबरशिप कितने देशों के पास है, 193 देश इसमें जुड़े हुए हैं और दो ऑब्जर्वर स्टेट हैं। इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है, एंटोनियो गुटेरस हैं। इसके डिप्टी जनरल कौन है, अमीना जे मोहम्मद हैं। इसके जनरल असेंबली प्रेसिडेंट कौन है, तिजानी मोहम्मद बंदे हैं। Economic and social council president कौन है, मोना जूल हैं। और सिक्योरिटी काउंसिल प्रेसिडेंट कौन है, डंग दी दिन क्यू हैं। तो ये सारे के सारे नाम एक बार ही देख लेना, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन से भी रिलेटेड इंफॉर्मेशन दिखा देता हूँ मैं आपको। जैसे लिखा हुआ है यहाँ पर, संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में भारत में मानसून से सर्वाधिक प्रभावित समुदायों को सहायता देने की घोषणा की है। संयुक्त राष्ट्र के स्टीफन दोराजिक ने कहा है कि भारत में मानसून से 770 से अधिक लोगों की जान ले ली है, तो ये इसलिए इन्होंने सहायता की है। क्वेश्चन नंबर दो पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों, हाल ही में किस ने अपने आदेश में संशोधित हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम में पिता पैतृक संपत्ति पर बेटी को समान अधिकार दिया है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चंस आपके लिए। आ, इसका पहले मैं आंसर दे देता हूँ। आंसर है दोस्तों A, supreme court. Supreme court ने एक आदेश में कहा है कि जो हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम है उसमें पिता पैतृक जो संपत्ति होगी उसमें बेटी का अधिकार उतना ही होगा जितना बेटे का होता है। बात अगर सुप्रीम कोर्ट की ही की जाए दोस्तों तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सैंतीस में, जिसे जब फेडरल कोर्ट बोला जाता था। लेकिन जब भारत स्वतंत्र हुआ तो इसका इनॉग्रेशन हुआ 28 जनवरी 1950 को, ठीक है। और इसके सबसे पहले जो चीफ जस्टिस बने स्वतंत्र भारत में, उनका नाम था हीरा लाल जे कानिया। कौन था? हीरा लाल जे कानिया। अभी प्रेजेंट में जो इसके चीफ जस्टिस हैं उनका नाम है एस ए बोबड़े, ठीक है, बोबड़े उनका नाम है, अरविंद, यहाँ पर नाम है अरविंद बोबड़े। आ, इसके अलावा देखोगे इसमें इस टाइम पर 34 पूरे जज हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जिनकी संख्या 34 है। इसमें एक मेन चीफ जस्टिस हैं। अब देखो इन्होंने आदेश में क्या कहा है वो मैं आदेश पूरा पढ़ के बता देता हूँ आपको। जैसे यहाँ पर लिखा है सुप्रीम कोर्ट का अहम आदेश, पैतृक संपत्ति में बेटी जन्म से है बराबरी की हकदार। आगे भी लिखा हुआ है इसमें दोस्तों, आगे इसमें है सुप्रीम कोर्ट ने अपने अहम फैसले में हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम की व्याख्या करते हुए कहा है कि बेटी को पैतृक संपत्ति में संपत्ति पर बराबरी के हक से वंचित नहीं किया जा सकता। बेटी चाहे हिंदू उत्तराधिकारी कानून 1956 में हुए संशोधन से पहले पैदा हुई हो या बाद में। आगे लिखा है उसमें, उसे बेटे के समान ही बराबरी का हक है। यह संशोधन 2005 में हुआ था। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कानून में संशोधन के समय पिता जीवित थे या नहीं थे। मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा आपको जो मैंने इसमें बताया है। क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों, हाल ही में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किस शहर में स्थापित एक डाटा रिकवरी सेंटर कृषि मेघ का उद्घाटन किया है? एक डाटा रिकवरी सेंटर जिसका नाम क्या है, कृषि मेघ का उद्घाटन किया है। आंसर होगा तीसरे का ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, हैदराबाद। हैदराबाद में केंद्रीय मंत्री हैं हमारे नरेंद्र सिंह तोमर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं। इन्होंने एक डाटा रिकवरी सेंटर कृषि मेघ का उद्घाटन हैदराबाद में किया है। अब देख लेते हैं इसके बारे में क्या है दोस्तों। जैसे यहाँ पर लिख रहा है, कृषि केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भारतीय कृषि अनुसंधान परिसर के डाटा रिकवरी सेंटर का शुभारंभ किया, जिसका नाम कृषि मेघ रखा गया है। इसका उद्देश्य भारत, इसका उद्देश्य सरकार के प्रमुख अनुसंधान निकाय के डेटा की रक्षा करना है। तो इम्पॉर्टेंट है, काफ़ी क्वेश्चंस याद रखना। वीडियो को देखो, पूरा देखा करो दोस्तों, पूरा वीडियोस नहीं देख रहे हो, व्यूज़ भी बहुत कम है, इस तरीके से चलेगा तो वीडियोस बनाने में बंद भी कर सकता हूँ। क्वेश्चन नंबर देखोगे चार है दोस्तों, तेरह अगस्त को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो तेरह अगस्त को दोस्तों मनाया जाता है ऑप्शन नंबर बी, विश्व अंगदान दिवस। तेरह अगस्त को विश्व भर में विश्व अंगदान दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन बी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे आते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने किस राज्य में पहला रेशम प्रशिक्षण व उत्पादन केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन। और क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर है दोस्तों सी, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने पहला रेशम प्रशिक्षण और उत्पादन केंद्र खोलने की स्थापना, घोषणा की है। अरुणाचल प्रदेश की बात है दोस्तों तो अरुणाचल प्रदेश के सीएम हैं पेमा खांडू। कौन है? पेमा खांडू, ठीक है। और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है बी डी मिश्रा। कौन है? बी डी मिश्रा यहाँ के गवर्नर हैं। दो बात ये याद रखनी है, ईटानगर अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है, ये आपको पता ही होगा। इसके अलावा देखोगे यहाँ पर खादी और ग्रामोद्योग आयोग की बात आई है तो इसके जो मंत्री हैं उनका नाम है नितिन गडकरी। क्या नाम है? नितिन गडकरी। अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे लिखा हुआ है इसमें, खादी और ग्रामोद्योग आयोग अरुणाचल प्रदेश के आदिवासी गांव चुल्लू में रेशम प्रशिक्षण सह उत्पाद केंद्र खोलेगा। यह राज्य का पहला रेशम प्रशिक्षण सह उत्पाद केंद्र होगा। प्रशिक्षण सह उत्पाद केंद्र में हथकरघा, चरखा, सिल्क रीलिंग मशीन और युद्धरत ड्रम जैसी मशीनरी स्थापित की जाएंगी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आने के पूरे चांस होते हैं ऐसे क्वेश्चंस के। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छः है, भारत में पहली बार कोई महिला क्रिकेट खिलाड़ी अंशुला राव डोपिंग में फेल हुई हैं, वह किस राज्य की ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं? ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। को, कोई ऐसी पहली खिलाड़ी है महिला जो डोपिंग में फेल हो गई है, इनका नाम तो अंशुला राव है। मैंने इसमें राज्य पूछा है दोस्तों, तो इसमें राज्य बताना है, आंसर होगा इसका बी। मध्य प्रदेश की है जी अंशुला राव जो डोपिंग में फेल हुई हैं। आ, ये पहली क्रिकेटर हैं जो डोपिंग में फेल हुई हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनकी मैं एक पिक भी दिखाता हूँ आपको। ये हैं अंशुला राव जो डोपिंग में फेल हुई हैं। ठीक है दोस्तों, आगे इसमें लिखा भी है कि पहली बार डोप टेस्ट में फेल हुई कोई भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी, नाडा ने ऑलराउंडर को किया निलंबित। ठीक है दोस्तों, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, अंशुला राव को नाम याद रखना है आपके लिए, क्रिकेट खिलाड़ी हैं ये भी याद रखना है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। हाल ही में एलआईसी ने किस बैंक के 4.23 प्रतिशत शेयर का अधिग्रहण किया है? ये भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सात और क्वेश्चन नंबर सात का आंसर है दोस्तों A, Yes Bank. Yes Bank के 4.23 प्रतिशत शेयर को अधिग्रहित किया है एलआईसी ने। किसने? एलआईसी ने अधिकृत कर, अधिग्रहण कर दिया है। अब देखो मैं दोनों के बारे में ही चर्चा करूंगा, पहले एलआईसी के बारे में, फिर सॉरी पहले यस बैंक के बारे में चर्चा करेंगे, फिर एलआईसी के बारे में। तो पहले यस बैंक के बारे में दिखाता हूं मैं आपको। देखो यस बैंक जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, यस बैंक लिमिटेड है, फाउंड हुई थी ये 2004 में, फाउंडर हैं इसके राणा कपूर और अशोक कपूर। आगे इसमें लिखा हुआ है हेडक्वार्टर है दोस्तों इसका मुंबई में, की पर्सन है इसके सुनील मेहता जो चेयरमैन है, और एमडी और सीईओ है प्रशांत कुमार। आगे एलआईसी की बात कर लूँ मैं इसे, एलआईसी के जैसे देखोगे यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। इसका नीचे मोटो भी दिया हुआ है, लिखा हुआ योगाक्षमेन वहाम वाहम, ठीक है, ये इसका क्या है, लो, आ, मोटो है। फाउंड हुई थी 1 सितंबर 1956 को। हेडक्वार्टर इसका भी कहाँ पर है दोस्तों, मुंबई में है। इसके की पर्सन्स वगैरह की बात करें हम तो इसके एम आर कुमार चेयरमैन हैं, T C Sunil Kumar managing director हैं, विपिन आनंद मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और मुकेश गुप्ता भी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। तीन मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इसमें, सॉरी चार, और कौन है, राजकुमार। चार मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इसमें और चेयरमैन कौन है, एम आर कुमार। तो मेरे ख्याल से आपको सिर्फ क्या याद रख लेना है, एम आर कुमार इसके चेयरमैन हैं और चार कितने हैं मैनेजिंग डायरेक्टर। नाम शायद आपसे ना पूछे, फिर भी मैंने बता दिया यहाँ पर। आगे इसमें देख लेते हैं डिटेल्स इसमें क्या दी हुई है। जैसे लिखा है, यस बैंक ने शेयर बाजार को दी सूचना में कहा है कि बीमा कंपनी ने हाल ही में बैंक के शेयर खरीदे हैं। इस ताज़ा अधिग्रहण के साथ एलआईसी की बैंक में हिस्सेदारी 0.75 प्रतिशत से बढ़कर 4.98 प्रतिशत हो गई है। एलआईसी ने खुले बाजार से 105.98 करोड़ शेयर की खरीदी की, जो 4.23 प्रतिशत हिस्सेदारी के बराबर है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन, याद रखना है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे दोस्तों। हाल ही में किसने मानव हाथी टकराव पर राष्ट्रीय पोर्टल सुरक्षा का शुभारंभ किया है? हाल ही में देखोगे मानव पोर्टल, मानव हाथी टकराव पर एक पोर्टल दिया है <clears throat> और ये किसने दिया है दोस्तों? आंसर है इसका बी, प्रकाश जावड़ेकर ने एक राष्ट्रीय पोर्टल सुरक्षा का शुभारंभ किया है। आगे देखते हैं इसमें है क्या एक्चुअल में ये, तो इसके बारे में डिटेल्स ये है कि वर्ल्ड एलिफेंट डे पर हाथी और मानव के बीच बढ़ रहा संघर्ष हाथी संरक्षण में गंभीर चुनौती है, प्रकाश जावड़ेकर ने कहा। तो इसी के लिए इन्होंने एक पोर्टल जारी किया है। तो क्योंकि अभी देखोगे केरल में भी एक हाथी को मार दिया गया था, तो काफ़ी जगह से ऐसी सूचनाएँ मिली हैं जिसकी वजह से ये पोर्टल जारी किया गया है। आगे आते हैं, देखोगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने शहरी वन भूमि प्रदान करने की घोषणा की है? शहरी वन भूमि प्रदान करने की घोषणा की है किसने? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर डी। आ, ये की है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने शहरी वन भूमि प्रदान करने की घोषणा की है। जैसे कि मैं छत्तीसगढ़ के बारे में आपको बता दूं कि छत्तीसगढ़ के जो सीएम हैं उनका नाम है भूपेश बघेल। क्या नाम है? भूपेश बघेल, छत्तीसगढ़ के पीएम है। यहाँ की जो राजधानी है उसे अटल नगर, नया रायपुर भी बोल देते हैं।
अटल नगर है, ठीक है। आगे देखो इसमें क्या दिया हुआ है दोस्तों, जैसे लिख रहा है इसमें छत्तीसगढ़ देश का पहला राज्य बन गया है जहां शहरी लोगों को वन भूमि अधिकार प्रदान किया गया है। इसकी शुरुआत जगदलपुर की से की गई है, जहां नगर निगम के ग्यारह आदिवासियों को वन भूमि के अधिकार पत्र दिए गए हैं। जगदलपुर देश के गिने चुने नगर निगमों में शामिल है, जिसकी सीमा में आज भी छोटे और बड़े जंगल क्षेत्र हैं। मुख्यमंत्री बघेल की विशेष पहल पर वन अधिकारी अधिनियम के तहत शहरी क्षेत्र के निवासियों को भी वन अधिकार पत्रक देने की शुरुआत की गई है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये देश का पहला है, इसलिए रट लेना है आपको, याद रख लेना है। क्वेश्चंस नेक्स्ट है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश स्वास्थ्य और शिक्षा पर विभिन्न आ, का आयोजन किया गया है, ये कहाँ पर हुआ है? तो देखोगे ये यहाँ पर एक्चुअल में वेबिनार था, यहाँ पर वेबिनार है, विभिन्न वेबिनार का आयोजन किया गया है, वो कहाँ पर था? तो आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश स्वास्थ्य और शिक्षा पर जो वेबिनार का आयोजन, यहाँ पर ये मैं कट करके लिख देता हूँ वेबिनार, वेबिनार का आयोजन किया गया है, वह कहाँ पर हुआ है दोस्तों? तो आंसर होगा इसका दिल्ली। कहाँ पर हुआ है? ये दिल्ली में हुआ है। <clears throat> दसवें क्वेश्चंस का आंसर है सी। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, देखेंगे क्वेश्चंस आज टुडे क्या है। टुडे क्वेश्चन है आज का, हाल ही में हुए विस्फोट के बाद किस देश के प्रधानमंत्री हसन दियाब ने इस्तीफा दे दिया है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तीसरी बार ऐसा है कि जब आपके सामने आ रहा होगा, दो बार मैंने क्वेश्चन दिया है और आज मैं इस क्वेश्चन को पूछ रहा हूँ, तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन रट जाना चाहिए आपको और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दोगे। वीडियो को भाई शेयर करो क्योंकि वीडियोस की व्यूज़ नहीं है और कोई दिक्कत है वीडियो में तो मुझे भी बताओ कि क्या दिक्कत है, मैं सुधारूँ। ठीक है दोस्तों, चलो मैं लेता हूँ विदा आपसे। Tata, bye bye and take care.